Good morning guys, बात करेंगे rbl bank की। rbl bank में आज 15% के आसपास गिरावट हो रखी है, 10% का खुलते ही सर्किट लगा था। और ये गिरावट क्यों हो रखी है कि आप भी ऊपर के प्राइस से फंस रखे हो। और मैंने कहा था catching falling knife, rbl bank में जब कोई एक, अ, घपला टाइप का हुआ था, बहुत सारे फ्रॉड हुए थे इसमें और इनके सीईओ ने छोड़ दिया था, तो वो सारी चीज़ें थी। जब भी मैंने कहा था भाई दूर रह सकते हो बिल्कुल भी इस तरीके की जो जहाँ मैनेजमेंट के इशू होते हैं, जिस कंपनी में भी, चाहे बैंक हो चाहे कुछ भी हो, वहाँ उस कंपनी से बिल्कुल दूर रहना है, ज़्यादा ग्रीडी वगैरह नहीं होना है। और कैचिंग फॉलिंग नाइफ जैसी चीज़ें हो जाती हैं, जैसे यस बैंक में हुआ था, तो बिल्कुल भी जिन्होंने उस टाइम पे ध्यान दिया होगा तो बिल्कुल भी नहीं फंसे होंगे। जो फंस रखे हैं तो उनके लिए भी डिस्कशन होगा। बाकी आ, क्यों गिरावट आ रखी है वो भी डिस्कस करेंगे। आ, नए सीईओ बने हैं इनके तो वो भी डिस्कस करेंगे। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, Teligram चैनल ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर सकते हो, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, पिन कमेंट मिल जाएगी। वहाँ पे मैंने मार्केट गिरी है उसकी भी वीडियो डाल रखी है, उसको चेकआउट कर सकते हो। और इसके अलावा I am not civil advisor, जो भी मेरी वीडियो आती है सब आती है पर्पज़ के लिए। चलो फटाफट से बात कर लेते हैं rbl bank की। चार्ट पर टेक्निकली देखेंगे तो भाई इसमें ये बहुत बुरी तरीके से गिरावट आपको देखने को मिली थी। यहाँ पे जो गैप डाउन ओपनिंग आप देखने को मिल सकता है, ये बीच में गैप छोड़ रखा था। ये जब ही की बात है जब इसमें भाई, अ, जो मैटर हुआ था मैंने आपको बताया भी था, उस, उस दिन भी बहुत गिरावट हो रखी थी इस, इस बैंकिंग स्टॉक में। और उसके बाद इसमें थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिली। मैंने कहा भाई इससे निकल सकते हो, जो भी फंसे हो यहाँ पे निकल सकते हो। 150 तक गया था, लेकिन कई सारे लोग ये सोच के बैठे हुए थे कि भाई ये इस तरीके की चीज़ें होती रहती हैं। मैनेजमेंट के इशू जब भी आते हैं किसी भी बैंक में तो वहाँ पे बचना होता है। कैचिंग फॉलिंग नाइफ ऐसा नहीं कि बिल्कुल बहुत डिस्काउंट है तो बिल्कुल वहाँ जा रहे हैं। और जब टॉप बैंक है आपके पास, कोटक बैंक हो गई, एचडीएफसी बैंक हो गई, आईसीआईसीआई बैंक हो गई और एक्सिस बैंक हो गई, तो भाई फिर ये छोटी मोटी बैंकों में क्यों ही जाना। यहाँ पे रहते हैं ज़्यादा फ्रॉड होने के खतरे। और आ, मुझे तो भाई अगर प्राइवेट बैंक में जाना है, टॉप 4 प्राइवेट इनको प्रेफर करूँगा मैं, कोटक, एचडीएफसी, आईसीआईसीआई और एक्सिस। और ये जो बैंक हैं इनमें आपको कभी भी खबरें मतलब इस तरीके की फ्रॉड की दिखेंगी भी नहीं, बहुत कमी देखने को मिलती हैं। और बाकी बैंकों में बहुत ज़्यादा ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। यस बैंक एक एग्जाम्पल है जहाँ पे आपने देखा ही है, बाद में भाई अब बैकअप है आरबीआई और एसबीआई का, और इसमें भी फिर आरबीआई ने इंटरवेंशन किया था। और आने वाले टाइम में मुझे लगता है कि भाई और भी गिरावट इस स्टॉक में देखने को मिल सकती है। तो बिल्कुल भी कैचिंग फॉलिंग नाइफ में नहीं जाना है कि बहुत डिस्काउंट हो गया चलो अब भाई इसे ले लेते हैं। हो सकता है ये यहाँ पे गिरा है, उसके बाद थोड़ा सा एक बीच जैसे आपने देखा यहाँ गिरा, फिर ऊपर थोड़ी सी तेज़ी आई, फिर गिरा, फिर तेज़ी आई, तो आ, देख सकते हो ये भाई आ, आ, इस तरीके से आप फंस सकते हो। तो नीचे बिल्कुल भी इस तरीके से नहीं कि गिराया तो यहाँ पे उठा लूँ मैं, उसके बाद ये हो सकता है थोड़ी सी तेज़ी है, उसके बाद फिर हो सकता है गिरावट आए, फिर तेज़ी आए, तो इस तरीके से आप देख सकते हो लो लो लोअर हाई बना रहा है। और बिल्कुल आप अपने आप देख सकते हो चार्ट में, मुझे कुछ ज़्यादा बताने की जरूरत है ही नहीं टेक्निकली। तो बिल्कुल बचाव बच के रह सकते हैं। और जिन्होंने ऊपर ख़रीद के रखा हुआ है तो अपना एक भाई स्टॉप लॉस डाल सकते हैं कि भाई इससे ज़्यादा भाई लॉस मैं नहीं आ, वो कर सकता, झेल नहीं सकता, तो भाई इतने लॉस में मैं निकल सकता हूँ, वो कर सकते हो आप बिल्कुल भी। क्योंकि जितना ज़्यादा आप इस स्टॉक में बने रहोगे, नीचे जितना एवरेजिंग करोगे उतना ज़्यादा इस स्टॉक में फंसते जाओगे। और फंसते जाओगे तो फिर वही वही है यस बैंक जैसा पाँच छः रुपये तेरह रुपये पहुंच गया तो फिर बहुत पछताओगे। तो ये मैंने देखो पर्सनल व्यू है, हो सकता है भाई ऐसा हो या ना हो, लेकिन जो मेरे व्यू है पर्सनली मैं आपको डिस्कस कर लेता हूँ। और बाकी इन the end मर्जी आपकी है, पैसा आपका, फर्नीचर भाई पूछ सकते हो, अपना व्यू बना सकते हो। सुनने सबकी करनी अपने चैनल में, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो तो शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।